नमस्कार। 12 मई 2020 मंगलवार का dainik rashifal लेकर हम आप सभी के सम्मुख हाजिर हैं, उपस्थित हैं। चंद्रमा आज सुबह दस बजकर पंद्रह मिनट के बाद से मकर राशि में प्रवेश कर जाएंगे। ज्येष्ठ मास कृष्ण पक्ष चल रहा है, तो वहीं सूर्यदेव 28 अंश की व्यवस्थाओं के साथ मेष राशि में ही गमन कर रहे हैं। उत्तराषाढ़ा नक्षत्र की स्थितियां आज इस दिवस विशेष के भीतर रहने वाली है। शुरुआत करते हैं मेष राशि के साथ में। आज मेष राशि के जातकों को अपने कामकाजी जीवन के अंदर एक अच्छा फ्लो देखने को मिलेगा। आप जिस भी वर्किंग पोजीशंस के अंदर चल रहे हैं, जो गैप बारंबार आ रहे थे उससे आप खुद को दूर हटता हुआ महसूस करेंगे। व्यापारी वर्ग के लिए आज जो एक मैन मैनेजमेंट की पोजीशन होती है वो बेटर अप्रोच के साथ में निकल कर आ सकती है। टेंथ हाउस के साथ में चंद्रमा का जुड़ाव है, इस वजह से तो वहीं पर जो भी महिलाएं गृहस्थ जीवन और प्रोफेशनल लाइफ को एक साथ संभाल रही है, उनको अपनी पर्सनल लाइफ के अंदर यानी कि गृहस्थ जीवन में यश, मान और मोटिवेशन की प्राप्ति पूर्ण रूप से होती हुई यहां नजर आ रही है। तो वहीं जो भी जातक शिक्षा संबंधी अंतराल के साथ में जुड़ाव रख रहे हैं, उनके लिए जो रिलेशंस की पोजीशन कई बार डेवलप होती है वो डिस्ट्रैक्शन क्रिएट कर सकती है। उस लिहाजा भी आप थोड़ा सा संभल कर चलिएगा। कुल जमाजोड़ ये दिन आपके लिए ऊर्जावान बना हुआ है तथा जो संशय परेशान कर रहे थे उससे मुक्त होकर आप गतिमान रहेंगे। वहीं अगर मैं वृषभ राशि की चर्चा करता हूं तो यहां देखिए कि भाग्य का सपोर्ट आज आपको मिला रहेगा। जिस भी कामकाज के अंदर आप लंबे समय से रुकावट या फिर बाधा महसूस कर रहे थे, वहां पर एक गति और उसके साथ ही साथ में एक जो स्वयं के विश्वास के साथ चलने वाली पोजीशन होती है वो पूर्ण रूपेण यहाँ मौजूद रहने वाली है। फाइनेंशियल लेवल के ऊपर कोई भी महत्वपूर्ण निर्णय आपको भले ही निवेश या फिर कर्ज संबंधी स्थितियों को हल्का करने के लिहाजा लेना है, उस हिसाब से आप आगे बढ़ सकते हैं। चिंतित और विचलित होने की दरकार नहीं है। तो वहीं इस बात का भी आप ध्यान रखें कि कोई भी अन्य शहर के साथ में या फिर तकनीक संबंधी किसी भी कार्य के साथ विदेश संबंधी गतिविधियों से जुड़कर अगर आप आगे गतिमान है तब भी ये समय आपको अच्छा खासा बेनिफिट दे सकता है। गृहस्थ जीवन का सहयोग प्रत्येक कार्य में आपके लिए बना हुआ है। तो वहीं स्वास्थ्य संबंधी स्तर के ऊपर जो पुराने रोग पनपे हुए थे वो फिर से परेशान न करें, ये आप ध्यान रखिएगा। अपने खान पान के ऊपर नियंत्रण पूर्ण रूपेण स्थापित करके आपको चलना चाहिए। तो वहीं अगर चर्चा मिथुन राशि की हम करते हैं तो यहाँ किसी भी नए काम का इनिशिएटिव लेने से आप स्वयं को रोक कर रखें। वहीं जो कई बार एक गुस्से की प्रवृत्ति कामकाज के भीतर आती है या किसी भी अपने साथ जुड़े हुए व्यक्ति के ऊपर डोमिनेशन की पोजीशन को लेकर चलना, वो यहाँ आपको थोड़ा सा व्यथित कर सकता है कि हमने शायद गलती कर दी या हमको इस तरह से बातचीत नहीं करनी चाहिए थी, तो ये रिग्रेट नहीं आए, इसका पहले से ही आप ख्याल रखें। साथ में ही ये भी आप ध्यान रखिएगा कि अगर किसी भी ऐसे कार्य के साथ में आपका जुड़ाव है जो एसेंशियल सर्विसेज के साथ में जुड़ा हुआ है, तकनीक संबंधी स्तर के ऊपर बहुत ज़्यादा निर्भर है, तो यहाँ पर आपके लिए कई नए ऑफर सामने आ सकते हैं और उसी से आपके लिए लंबे समय अंतराल के जो कामकाज की प्रवृत्तियां हैं वो भी बेहद अच्छे तरीके से चलने वाली रहेगी। वहीं शेयर मार्केट संबंधी गतिविधियों में किसी भी महत्वपूर्ण निवेश से आज आप जितना खुद को रोक कर चलते हैं उतनी ही बेटर अप्रोच आपके लिए यहां बनी रहने वाली है। शुरुआत करूं मैं अगर कर्क राशि के लिए, तो आप देखें कि व्यापारी वर्ग आज के इस दिवस को खुद के लिए चुनौतियों से हटकर एक नई पोजीशन को अचीव करने वाले रूप में देख सकते हैं। यानी कि कोई भी नया ऑफर आया या फिर आपको फिर से कामकाज में एक सामंजस्य बिठाने की आवश्यकता है और इस कंटेम्प्ररी टाइम के अंदर, हाल ही के समय के अंदर जिस परिवर्तन की दरकार है, एक इनोवेटिव अप्रोच की रिक्वायरमेंट है, वहां ये दिन आपको सपोर्ट देने वाला रहेगा। तो वहीं गृहस्थ जीवन की सलाह मानकर आपको आगे बढ़ना चाहिए, इस बात को भी बहुत अच्छे से आप गौर कीजिएगा। तो एक महत्वपूर्ण बात और, अगर आप कोई भी ऐसे कार्य के साथ में जुड़ाव रख रहे हैं जो कि वाणी संबंधित स्तर पर जुड़ा हुआ हो, मान लीजिए कम्युनिकेशन है, रेडियो जॉकी का फील्ड है, या फिर आप कोई भी ऐसे इतर क्षेत्र के साथ में जुड़ाव रख रहे हैं, फाइनेंशियल गेन की पॉसिबिलिटीज नजर आ रही है। स्वास्थ्य संबंधी स्तर के ऊपर मस्क्यूलर पेन का, तो वहीं सर दर्द और जो कमर दर्द संबंधी शिकायतें रहती है उसका भी ज़्यादा ख्याल आप रख कर चलें। और साथ में ही व्यापारिक साझेदारियों के अंदर कोई भी महत्वपूर्ण सामंजस्य फिर से स्थापित करना है जिसमें एक क्लैशेस की पोजीशन बनी हुई थी जो पूरे तरीके से सामने भी नहीं आ पा रहे थे और सॉल्यूशन की तरफ भी नहीं जा पा रहे थे, ये टाइम फ्रेम वहां पर भी एक अच्छी अप्रोच आपको दिखा रहा है। वहीं अगर मैं सिंह राशि की चर्चा करूं तो यहां सर्वप्रथम आप इस बात के ऊपर गौर करके चलिएगा, जो व्यक्तिगत जीवन के अंदर एक्सपेंसेस की पोजीशन रहती है वो आपको परेशान नहीं करे, उस लिहाजा आपको केयर करके चलनी होगी। तो वहीं कोई भी ऋण संबंधी स्थितियों के साथ में आप सॉल्यूशन चाह रहे थे और किसी व्यक्ति विशेष के ऊपर लंबे समय से आप डिपेंड थे, तो वहां से एक पॉजिटिव न्यूज आपके सामने आ सकती है। ये भी आप ध्यान रखिएगा कि जो हम एक तरह से नौकरी पेशा जीवन के अंदर व्यक्तिगत क्लैशेस का सामना कर रहे थे और उस व्यक्ति विशेष से हमारी चर्चा नहीं हो पा रही थी, ये टाइम फ्रेम वहां पर भी सॉल्यूशन लेकर आ सकता है। एक महत्वपूर्ण स्थिति और कि जो भाग्य के साथ में जुड़े हुए स्तर होते हैं, जहां हम ये सोचते हैं कि यहां भाग्य का सहारा मिल जाएगा और कार्य परिपूरित हो जाएगा, ऐसी गलतफहमी से आपको बचकर चलना चाहिए। शेयर मार्केट संबंधी निवेश में भी बहुत ज्यादा सावधानी बरतने की दरकार आपको यहां रहेगी।
वहीं अगर हम कन्या राशि के बारे में यहाँ डिस्कशन को आगे बढ़ाएं तो आप ये पाएंगे कि जो क्षमताएं व्यक्ति की होती है वो व्यापारी जीवन के अंदर बेनिफिट पहुंचाने वाली हो सकती है। लाभ के सिरे बहुत अच्छे से प्रतिध्वनित हो रहे हैं आपके जीवन के अंदर, तो वहीं पर नौकरी पेशा जीवन में कोई भी नया ऑफर यहां सामने आ रहा है जिसके साथ हमको अब बढ़ने की दरकार है। तो इस बात के ऊपर आप गौर कीजिएगा कि फैसिनेशंस कितनी है, गेन कितना है और उस कंपनी की या उस ऑर्गेनाइजेशन की रेपुटेशन कितनी है। ये सारी ही पोजीशंस आप पता करके इस समय अंतराल में परिवर्तन की ओर जाएं तो ज्यादा स्पष्ट दृष्टिगोचर स्थिति आपके लिए मौजूद रहने वाली रहेगी। रचनात्मक क्षेत्र विशेष के साथ में अगर आपका जुड़ाव है, पॉजिटिव फ्रेम सामने आ रहा है। शेयर मार्केट में निवेश के लिहाजा ये दिन बहुत अच्छा है। तो वहीं कामकाज में छोटे-छोटे ब्रेक्स लेकर आपको आगे बढ़ना चाहिए। संतान पक्ष की ओर से जो जुड़ाव में कमी थी वो फिर से स्थापित हो सकता है। तुला राशि, यहां पर गौर करने लायक बात यह है कि अगर आप कोई भी स्थायित्व संबंधी कामकाज के साथ में एक पुरखों से बिजनेस चला रहा है या फिर आप स्टील इंडस्ट्री, कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री या कोई भी ऐसे क्षेत्र विशेष के साथ में जहां लंबे समय का स्थायित्व बना रहता है, आज के समय के अंदर वहां पर इतनी गति नहीं है, तब भी आप ये ध्यान रखिएगा कि जो भी हमारे साथ में जुड़े हुए जातक हैं उन सभी से हम निरंतर तौर के ऊपर चर्चा अपने कामकाज के बारे में करते चले जाएं, जिससे कि गैप नहीं आए और प्रबंधन संबंधी कोई भी निर्णय आपको लेना है तो उसको एक से दो दिनों के लिए टालने का प्रयास भी आपको करना चाहिए। इस बात को आप गौर करें। तो साथ ही साथ में ये भी एक महत्वपूर्ण तथ्यात्मक स्थिति सामने निकल कर आती है कि नेटिव प्लेस के साथ में जुड़कर जो लंबे समय से आप कामकाज की शुरुआत करना चाह रहे थे, ये समय उस लिहाजा भी महत्वपूर्ण बना हुआ है। गृहस्थ जीवन के अंदर जो लंबे समय से सुधार नहीं आ पा रहा था, लग रहा था कि पोजीशन सेपरेशन की ओर जा रही है या फिर मामले कोई और स्तर के ऊपर जा सकते हैं, एक बार फिर से बातचीत का सहारा आपको लेना चाहिए। समझने और समझाने का दायरा थोड़ा सा बढ़ाकर आप आज चलें। अब मैं चर्चा करता हूं वृश्चिक राशि की। सर्वप्रथम यहां आप इस बात पर गौर कीजिएगा कि जो भाग्य का और पराक्रम का संबंध बना रहना चाहिए वो एक बेटर लेवल के साथ बना हुआ है। टेक्नोलॉजी के साथ में आपका कामकाज है, मैनेजमेंट के साथ में है या फिर एडमिनिस्ट्रेशन की किसी भी स्थिति के साथ में आप चल रहे हैं, इन तीनों ही क्षेत्रों के अंदर आपकी राय को माना जाना और उसको एग्जीक्यूशन के फ्रेम की ओर लेकर आना, दो व्यवस्थित तथ्यात्मक स्थितियां यहां दिखाई दे रही है। तो वहीं पर नौकरी पेशा जीवन के अंदर जब हमारी ऊर्जा और एक्सेप्टेबिलिटी प्रत्येक जगह बनी हुई हो तो छोटे मोटे क्लैशेस को अवॉइड करके चलना चाहिए। स्वास्थ्य संबंधी स्तर के ऊपर, मानसिक स्तर पर कोई भी चिंताएं बहुत ज्यादा परेशान कर रही है तो आप कोई भी व्यक्ति विशेष से सलाह लेकर उसके सॉल्यूशन की ओर जाएं। मन ही मन घुटन को बढ़ाना और ज़्यादा परेशान करने वाला हो सकता है। तो वहीं इस बात पर भी आप पूर्ण रूपेण गौर करके चलिएगा कि विदेश संबंधी गतिविधियों के साथ में कोई भी कामकाज अगर आपका जुड़ा हुआ है और उसके साथ में ही रुकावट बाधा लंबे समय से थी, एक क्लैरिटी आपके सामने आ सकती है। धनु राशि, यहाँ पर देखें कि जो गृहस्थ जीवन के साथ में एक सपोर्ट की कमी थी या फिर हम छोटे-छोटे क्लैशेस की वजह से बारंबार परेशान हो रहे थे, यहाँ सॉल्यूशन की पोजीशन आपके लिए मौजूद रह सकती है। रिसर्च एनालिसिस संबंधी कामकाज के अंदर भी आपका जुड़ाव और हस्तक्षेप अच्छे लेवल के साथ में बना रहेगा। वहीं आपने किसी भी कार्य के अंदर एक इनोवेशन को जगह दी है और अब जीवन को उसी इनोवेशन के साथ में आप आगे लेकर बढ़ना चाहते हैं, उस लिहाजा भी इस समय अंतराल को आप बेहद व्यवस्थित खुद के लिए मानकर चल सकते हैं। विदेश संबंधी गतिविधियों के अंदर कोई भी निर्णय लें तो उसमें अभी तक भी आपको विचारशील रहने की आवश्यकताएं रहेंगी। ये भी स्पष्ट तौर के ऊपर आप गौर करके चलिएगा कि गृहस्थ जीवन के साथ में ही कोई व्यापारिक गतिविधियां चल रही है तो वहां पर निर्णायक लेवल पर आप अपने गृहस्थ को सोचने का मौका दें और उनको ही एग्जीक्यूशन के अंदर अगर आप प्राथमिकता देते हैं ज़्यादा बेहतर अप्रोच, तो वहीं वाणी संबंधित कामकाज में कन्विंसिंग पावर बहुत अच्छे लेवल के साथ एस्टेब्लिश रहेगी। जो लंबे समय से नौकरी पेशा जीवन के अंदर आपने लॉयल पोजीशंस को एस्टेब्लिश करके रखा था वो आपको बेनिफिट दे सकती हैं। चर्चा करता हूं मकर राशि की। स्वराशि भाव के भीतर जब भी चंद्रमा की स्थितियां विराजमान रहेगी तो व्यक्तिगत तौर के ऊपर व्यक्ति आत्मविश्वास को पाकर निरंतर तौर पर आगे बढ़ने वाला रहता है। पहली प्रवृत्ति तो ये। वहीं स्वास्थ्य संबंधी स्तर पर भी आपके लिए काफी हद तक सुधार देखने को मिल सकते हैं और वहीं जो माता-पिता और गृहस्थ जीवन के साथ सामंजस्य की कमी थी उसके अंदर भी आप एक बेहतरी को प्राप्त करने वाले रहेंगे। भाग्य का सहयोग यहाँ मिला हुआ है, तो वहीं शेयर मार्केट संबंधी निवेश के अंदर भी इस दिन को अच्छा मानकर चलें। जो घर के अंदर छोटे बच्चे आदि होते हैं उनसे एक तालमेल बिठाना और उनकी सोच के साथ में सामंजस्य स्थापित करके और रचनात्मक प्रवृत्तियों को आगे बढ़ाना, ये भी इस दिन का एक महत्वपूर्ण गुणधर्म आपके लिए बना हुआ है। अज्ञात भय के सिरे परेशान करने वाले नहीं रहेंगे। कुंभ राशि, अपनी सोच को बहुत ज्यादा चिंताओं की ओर लेकर जाने से आज आप बचिएगा। कोई भी वाद और विवाद घर के अंदर है तो उसको पहले समझें और उसके बाद में ही अपनी बात को रखने का प्रयास करें। और कोई भी व्यापारिक जीवन के अंदर ऋण आदि की प्रवृत्तियों की ओर आपको जाना है तो यहाँ एक पॉज लेने की आवश्यकता है। निर्णायक तौर के ऊपर थोड़ा सा रुक कर चलें तो बेटर अप्रोच आपके लिए रहेगी। शत्रुवत स्थितियां जो परेशान कर रही थी उसका सॉल्यूशन सामने आ सकता है। तो वहीं संतान पक्ष को शिक्षा की ओर जागरूक करना और उनको व्यवस्थित तौर के ऊपर हिदायत देना, ये भी आज की एक महत्वपूर्ण स्थिति आपके लिए स्पष्ट तौर के ऊपर है।
और विदेश संबंधी किसी भी कामकाज के साथ में आपका जुड़ाव या फिर हस्तक्षेप है, नई पोजीशंस सामने आ सकती हैं। मीन राशि, सर्वप्रथम शेयर मार्केट संबंधी कामकाज में कोई भी महत्वपूर्ण निवेश को आगे बढ़ाना है, ये दिन सर्वश्रेष्ठ बना हुआ है। क्षमताओं के आंकलन के अंदर वृद्धि रहेगी। पुराने जो भी परिचित हैं उनसे रिलेशन एक बेटर लेवल की तरफ जाके बेनिफिट देने वाला हो सकता है, इससे भी हम बिल्कुल भी इनकार नहीं करेंगे। तो वहीं पर जो एक तरह से गृहस्थ जीवन के अंदर क्लैशेस बने हुए थे और लग रहा था कि स्थितियां नेगेटिविटी की ओर जा सकती है, वहां पर भी सॉल्यूशन और सॉर्ट आउट होने वाली पोजीशंस आपके लिए मौजूद रहेंगी। घर परिवार के साथ में जो समय बीत रहा है उसका आनंद लेते हुए उसमें भी कई रचनात्मक स्थितियों को सामने लेकर आना, ये आज की एक महत्वपूर्ण स्थिति रहेगी। तो ये था 12 मई 2020 का dainik rashifal. हम ऐसी ही चर्चाओं के साथ में हाजिर होते रहेंगे। धन्यवाद और हृदय से आभार।